प्रिय विद्यार्थियों, आज हम चर्चा करेंगे संत दादू दयाल के संबंध में। निर्गुण संत परंपरा में कबीर के बाद दूसरा महिमामय व्यक्तित्व है यदि किसी को माना जाए तो संत दादू दयाल का नाम आता है। पंद्रह सौ चौवालीस ईस्वी अहमदाबाद में इनका जन्म हुआ। अकबरकालीन प्रसिद्ध इतिहासकार मोहसिन फानी ने इनको दुनिया का है। विल्सन ने भी इस मत का समर्थन किया है। दयानंद सरस्वती इनको तेली मानते हैं, सुधाकर द्विवेदी इनको मोची बतलाते हैं। मध्यकाल के जितने भी संत थे नीची जाति से लगभग आए हैं। इसके भी भक्ति आंदोलन के संबंध में विद्वानों की अलग अलग राय है कि ये ऊंची जाति का के लोगों के या संतों के प्रति नीची जाति के लोगों का विद्रोह था। आपको पता है कि मध्यकाल में जाति का जो भेद था वो बहुत गहराया हुआ था। इनके गुरु का नाम बुड्ढन था। विल्सन कबीर के वंश परंपरा में इनको स्वीकार करते हैं। दादूपंथी बुड्ढन से साक्षात्कार भगवान का अर्थ लेते हैं। ग्यारह वर्ष की अवस्था में भगवान ने वृद्ध महात्मा के रूप में बालक दादू को दर्शन दिया था, ऐसा मानते हैं दादूपंथी लोग। प्रसिद्ध है कि दादू दयाल ने गृहस्थ जीवन बिताया था। इनके जीवन के प्रारंभिक दिन अहमदाबाद में व्यतीत हुए। तीस वर्ष की अवस्था में वे सांभर आ गए। यहाँ बत्तीस वर्ष की अवस्था में गरीबदास पुत्र का जन्म हुआ। दादू वाणी के संपादक मंगलदास इनको ग्रस्त नहीं मानते हैं। दादू ने सांभर में ब्रह्म संप्रदाय की स्थापना की। आगे चलकर के परम ब्रह्म समाज और अंत में दादू पंथ के नाम से विख्यात हुआ। आमेर में रहते हुए इनकी मुलाकात बादशाह अकबर से हुई। अकबर के साथ चालीस दिन सत्संग का उल्लेख भी मिलता है। ये घटना पंद्रह सौ छियासी के लगभग की है। इनके शिष्यों की संख्या एक सौ बावन बतलाई जाती है। दादू की मृत्यु सांभर के निकट नारायणी की गुफा में सन सोलह सौ तीन ईस्वी में हुई बतलाते हैं। ये दादूपंथियों का दादू द्वारा भी है, जहाँ प्रतिवर्ष फाल्गुन में मेला लगता है। यहाँ पर आपके बाल, तुम्बा, चोला और खड़ाऊ आज भी सुरक्षित रखे हैं। दादू की एकमात्र रचना अनभ्यवाणी है। दादू की वाणियाँ कबीर के टक्कर की मानी जाती है। दोनों की युगीन परिस्थितियों के अंतर के कारण से स्वरों में कड़ा, कड़वाहट और सहजता पाई जाती है।
दादू के संबंध में विद्वान ने लिखा है कि दादू वह नवनीत है जो इस्लामी संस्कृति के कठोर मंदराचल द्वारा मथित होकर भारतीय संस्कृति के महान सागर की अतल गहराइयों से सहज ही ऊपर उठाया है। दादू के विचारों का मूल उत्स मानव का सहज जीवन है। उनकी वाणी का एक एक शब्द पाठक के हृदय पर चोट करता है। निश्चय Hindi साहित्य का निर्गुण संप्रदाय कबीर के बाद दादू का स्थान सभी दृष्टियों से अन्यतम है। यदि इनके पदों पर हम विचार करें तो काशी नागरी प्रचारण सभा ने इनकी रचनाओं में एक संकलन प्रकाशित हुआ, जिसमें छब्बीस सौ तेईस साखियाँ और चार सौ पैंतालीस पद हैं। बंगाल के बाउल संप्रदाय में दादू को बहुत सम्मान की दृष्टि से देखा जाता है। संत काव्य के प्रसिद्ध मर्मज्ञ विद्वान क्षिति मोहन सेन ने दादू की वाणियों का एक संग्रह संपादित कर प्रकाशित करवाया है। इसके अतिरिक्त भी विभिन्न स्थानों पर इनकी वाणियों के संग्रह प्रकाशित हो, हो चुके हैं। चिंतन धारा और साधना विधि दोनों दृष्टि से कबीर और उनके बहुत समानता मिलती है। कि कबीर के समान परम तत्व और आदि गुरु और आराध्य देव के शून्य परम पद निर्वाण आदि कहते हैं, किंतु फिर भी कबीर और दादू में सूक्ष्म सा अंतर मिलता है। डॉक्टर दयानंद श्रीवास्तव के अनुसार कि कबीर आत्मप्रणय में विश्वास करते हैं, दादूदयाल आत्मसमर्पण में। इन दोनों में अंतर यह है कि उन्होंने कबीर के समान सामाजिक न्याय, जाति पाति, मूर्ति पूजा और बाह्य आडंबर का खंडन उग्र भाषा में नहीं किया है। उनके समाज का विरोध करने का भाव कबीर की अपेक्षा कम मिलता है। जब वे विरोध करते हैं तो कबीर के समान उग्र न होकर के विनम्र और स्नेहशील बने रहते हैं। इनकी विनम्रता और स्नेहशील स्वभाव के कारण से बहुत लोकप्रिय इनको बना दिया है। दादू के पद में नितांत सरल भाषा के भाव और अन्यतम अनुभूति की पूर्ण सफलता है के साथ में व्यक्त करने, व्यक्त किया है और काव्य का अत्यंत पुष्ट और सुंदर उदाहरण इनके काव्य में सहज भाव से देखे जा सकते हैं। दादू के <clears throat> पदों पर यदि हम विचार करें तो दादू के पद, पहला पद है, निके राम कहते है बपुरा, घर माही निर्मल राखे, पंचो धोवे काया कपरा, सहज समर्पण सुमिरन सेवा, त्रिवेणी तट संयम सपरा, सुंदरी सन्मुख जागरण लागी, तै मोहन मेरा मन पकरा, बिन रसना मोहन गुण गावे, नाना वाणी अनुभव अपरा, दादू अनद ऐसे कहिए भक्ति ततो भक्ति मार्ग सकरा। दादू दयाल जी कहते हैं भक्ति का मार्ग बहुत संकड़ा है, बहुत पतला है, बहुत दुष्कर है। अनहद भगवान को प्राप्त करना बहुत मुश्किल है।
राम को ही दादू दयाल कहता है कि मैं तो सर्वश्रेष्ठ मानता हूँ। ये बेचारा दादू दयाल तो राम को ही सर्वश्रेष्ठ मानता है। इस चित्र चित्ररूपी घर को यदि निर्मल रखा जाए और पंचो धोवे काया कपड़ा जैसे कपड़े को धोए, वैसे पांच तत्वों को धो करके रखे। सहज समर्पण और सुमिरन, सहज समाधि लगाए, भगवान के प्रति समर्पण रखे और उनको याद करे, ऐसी सेवा करे, ऐसे त्रिवेणी तट संयम सकड़ा और ऐसे ऐसे संयम का सहज समर्पण और सुमिरन, ये त्रिवेणी का तट बनाए रखे तो आत्मा रूपी सुंदरी उसके समक्ष जाग उठेगी और भगवान की अधीनता स्वीकार कर लेगी। तब क्या होगा? ये रसना, ये जीव है, वो भगवान का गुणगान करेगी और अपनी वाणी में अनुभव, अपने अनुभव सुनाएगी। दादू दयाल जी कहते हैं कि ऐसे ऐसे अनहद नाद की यदि भक्ति की जाए तो भक्ति तत्व बहुत मार्ग सकरा हो। तो ऐसा भक्ति, ऐसा भक्ति का मार्ग है, बहुत संकड़ा है, बहुत तंग है, ऐसे भक्ति बहुत कम लोग कर पाते हैं। अजब न निकसे प्राण कठोर, दर्शन बिन बहुत दिन बीते सुंदर प्रीतम और चार पैर चारों युग बीते रेणी गमाई भोर, अवधि गई अजव नहीं आए कतौ न रहे चित चोर, कबहु न नैन निरख नहीं देखे मार्ग चितवत चोर तोर, दादू ऐसे आतुर वीरणी जैसे चंद चकोर। दादू दयाल जी कहते हैं कि ये आत्मा और परमात्मा इनका बिछो बहुत मुश्किल है, और हो गया तो फिर ये अजब न निकसे प्राण कठोर, ये प्राण भी इतने कठोर हो गए हैं कि अब भी नहीं निकलते। भगवान को से दूर हुए इसको इतने दिन हो गए, फिर भी ये प्राण नहीं छोड़ती। दर्शन बिन बहुत दिन बीते सुंदर प्रीतम और प्रीतम के दर्शन के बिन बहुत दिन बीत गए। चारों पैर चार युग के समान बीत गए और पूरी रात बीत करके सुबह हो गई। अवधि गई जो नहीं आए, पूरा समय चला गया फिर भी वो आए नहीं। दादू दयाल जी कहते हैं कि पता नहीं चित के चोर कहाँ कहाँ रुक गए। अब वो नैन निरख नहीं देखे, अभी तो आंखों से देखे हुए भी कई बीत, कई जमाना बीत गया, मारा चितवत तोर, और उसी रास्ते पर मैंने अपने चितवन को लगा रखा है। दादू दयाल जी कहते हैं कि ऐसी आतुर, आतुर का मतलब बहुत उतावली वीरणी, जैसे चकोर चंद्रमा को देखता है, आत्मा और परमात्मा से बिछड़ने के बाद आत्मा रूपी वीरणी का भी यही हाल है।
सजनी रजनी घटती जाई, पल पल छीजे अवधि दिन आए, अपनो लाल मनाई। अति गति नींद का सुख सोवे, ये अवसर चल जाए, येहु तन बिछुड़े बहुरे कर पाए, पीछे न पछताए। प्राणपति जागे सुंदरी क्यों सोवे, उठ आतुर गही पाई, कोमल कठोर वच करुणा करागे, नख सिख रही लपटाई। सखी सुहाग सेज सुख पावे, प्रीतम प्रेम बढ़ाई, दादू भाग बड़े पीव पाए, सकल शिरोमणि राई। जीवात्मा रूपी सखी से दादू दयाल जी कह रहे हैं कि ये सजनी, ये रात तो घट गई है, एक पल पल है वो छिनता जा रहा है, अवधि मौत का समय आ गया है, अपने खेर मना। और तू गफलत में पड़ा हुआ नींद कहाँ सुख से सो रहा है, ये अवसर तो चला जाएगा भगवान को याद किए बिना। ये तन भी छूट जाएगा, फिर बाद में नहीं मिलने वाला है, पछताने से कोई फायदा नहीं। प्राणपति जाग रहा है और सुंदरी सो रही है। चाहिए ये था कि ईश्वर रूपी प्राणपति को आतुर होकर के उनके पैर पकड़ देती, कोमल वचन करुणा कर आगे, कोमल वचनों से उनके आगे करुणा के प्रार्थना करती और संपूर्ण रूप से उनमें समाहित हो जाती। नक्शिक रहु लपटाई, नाखून से लगा के सिर तक संपूर्ण रूप से उनमें समा जाती। दादू दयाल जी कहते हैं, हे सखी, सुहाग सुख तो वो ही पा सकते हैं जिन्हों जिन्होंने प्रीतम मतलब परमात्मा से प्रेम को बढ़ाया है। और दादू दयाल जी कहते हैं उनके भाग बड़े बड़े हैं जो शिरोमणि राजाओं के राजा से प्रेम बढ़ाते हैं, उन्हीं को मिल सकते हैं जो उनसे प्रेम बढ़ाते हैं। हमारे तुम ही रचपाल, तुम बिन और कोई नहीं मेरे, बहु दुख मेटन हार। वेरी पंच निसम नहीं न्यारे, रोक रहे जमकाल। हाँ जगदीश दास दुख पावे, स्वामी करो संभाल। तुम बिन राम दे है बंदर, दसों दिश सब साल। देख दीन दुखी क्यों कीजिए, तुम तो हो दीन दयाल। निर्भय राम हेत हरि, दीजिए दर्शन परसन लाल। दादू दीन लीन कर लीजिए, मेटो सब जंजाल। इस पद में दादू दयाल ने बड़ी विनम्रता से भगवान से प्रार्थना की है कि हे भगवान, आप ही हमारे रक्षक हो, आपके बिना इस संसार में कोई नहीं है जो मैं हमारे दुख मेट सके। और ज़्यादा तो क्या कहूँ, ये पांचों इंद्रियां ही मेरी दुश्मन हो रही है। और जमकाल यमकाल मौत के वक्त तक अलग नहीं हो रही है। हे जगदीश, हे जगत के ईश्वर, ये दास दुख पा रहा है और स्वामी उनको संभाल नहीं रहा है। हे राम, तुम्हारे बिना ये द्वंद्व, ये झंझट कौन मेटने वाला है? दसों दिशाएं तो शूल के समान हो गई है, साल मतलब कष्ट से भरी हुई है। हे दीनों के दुखियारों को दुख मेटने वाले, दीन दुखियों के दुख मेटने वाले, दीन दुखी क्यों कीजिए? इन गरीबों को क्यों और ज़्यादा दुख दिया जा रहा है? आप तो दीन दयाल हो, दे गरीबों पर दया करने वाले हो। निर्भय राम हेत हरि दीजिए। हे भगवान, निर्भय होकर के अपने नाम का हित इस दास को दे दीजिए और इसको दर्शन दीजिए, ताकि दादू दयाल जी कहते हैं इस दीन दयाल को अपना लीजिए ताकि इसके सारे जंजाल मिट जाए, इस संसार से इनकी मुक्ति हो जाए। ऐसी भावना इस पद के अंदर दादू दयाल जी ने की है। मुने ये अचंभो थाए, कोड़िए हस्ती विडारियो तन बैठी खाए, जान हुतो ते बैठो हारे, अजान तेने ते पाए। पांगुलो जाबा लाग्यो तेने कर को साहे, नानो हुतो ते मोटो थायो, गगन मंडल नहीं थाए माए। मोटो रे विस्तार भणीजे ते तो केने जाए, जे जान जे निरखी जोवे खोजी न बलि माही। दादू तिहा मरम न जाने, जे जीवा वीणो गाए। इस पद में दादू दयाल जी कह रहे हैं कि मैंने तो बड़ा अचंभा होता। अचंभा किस बात का? कि कोड़िए हस्ती विडारियो तेने बैठी खाई, कि कीड़ी ने हाथी को भगा दिया, उसके शरीर पर बैठ करके उसको भगा दिया। मुझे तो इस बात का अचंभा होता। यानी कीड़ी रूपी मानसिक यातनाओं ने आत्मा रूपी हाथी को हरा दिया। जान होतो ते बैठी हारे, अजान तेने निभाई। जो जानते थे वो तो इस बात को समझ करके अपनी हार को स्वीकार कर लिया, और जो अजान थे वो वाह वाह कर रहे हैं, उनके समझ में भी नहीं आ रहा कि क्या किया जाए। पांगड़ो जाबा लाग्यो तेने कर को साए, पंगुड़ा जब जाने के लिए लग गया तो अपने आप को धन्य मान रहा है। नानो होते होते मोटो था या छोटा था लेकिन मोटा हो गया, और अब तो ये हालत हो गई है, मन रूपी चींटी की ये हालत हो गई है कि वो गगन मंडल के बीच में भी नहीं समा पाती, इतनी लालसाएं बढ़ गई है। मन रूपी चींटी की इतनी लालसाएं बढ़ गई है कि वो संसार, गगन, आसमान और धरती के बीच में भी अपने आप को, आकांक्षाओं को नहीं रख पा रही है। मोटेरो विस्तार भणीजी, यदि मोटे जो इच्छाएं ज़्यादा हो रही है, यदि उनको नहीं रोका गया, विस्तार भणीजे का मतलब होता है रोकना, यदि इनके विस्तार को नहीं रोका ते तो कहने जाए तो इसका क्या होगा, अब किसका क्या हो सकता है। ते जान जे निरखी जोवे खोजी ने बलि माही, दादू तेनो मरम न जान जे जीविया होणो गावे। दादू दयाल जी कहते हैं जिन्होंने जान लिया वो तो बड़े ध्यान से देख रहे हैं, देख देख के चल रहे हैं। खोजी ने बड़ी माही, और जिन्हों को मिल गया है उनके अंदर बल आ गया। दादू दयाल जी कहते हैं कि जिन्होंने इस मर्म को नहीं जाना उनका जीना बेकार, और जो इन मर्म को जान गए जे जीवियां वीणो गाई, और जो इस मर्म को जान गए उनकी आवाज़, उनका स्वर, उनकी जीविया तो भगवान का स्मरण करती है, उसी को याद करती है। मन बिना वासनाओं के पंगु होने की बात इसमें कही गई है। दादू दयाल जी की भक्ति है वो दास्य भाव की और भगवान को स्वामी मान करके की है, इसीलिए शायद वो अपने आप को उनकी शरण में जाने की, उनकी रक्षा करने की बात कर रहे हैं। दादू दयाल जी मध्यकाल के उन संतों में से हैं जिनको बड़े सम्मान से याद करते हैं। बुड्ढन बाबा या वृंदावन महाराज की दीक्षा दादू पंथियों में गुरु का विशेष महत्व है।
इनमें सामाजिक न्याय, जाति पाति, मूर्ति पूजा, बाह्य आडंबर का खंडन है। ये लोग एक दूसरे में भेदभाव नहीं करते और कबीर के समान निर्गुण पंथ का समर्थन करते हैं। आज हम इतना ही इस पर चर्चा कर पाएंगे। धन्यवाद।